Hi everyone, welcome to Current Crunch. तो स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। करंटली हम क्या कर रहे हैं, नितिन सांगवान सर की एसेंशियल sociology latest edition का पेपर बी कर रहे हैं। पेपर ए हमारा कवर हो गया है कम्प्लीटली। तो अगर आपने वो अभी तक नहीं देखा, आपको मेरी चैनल पे प्लेलिस्ट मिल जाएगी Nitin Sangwan sir essential sociology नाम से, पेपर ए, वहाँ से जाके आप वो वीडियोस देख सकते हैं। अगर आपको इन पेपर बी का पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए आपको मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना होगा, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। उसमें मैं चैप्टर वाइज पीडीएफ अपलोड करती हूँ। जैसे हमारे फाइव चैप्टर्स कंप्लीट हो गए हैं पेपर बी के, तो फाइव चैप्टर्स के पीडीएफ आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो आने वाले टाइम में हम इग्नो मटेरियल भी डिस्कस करेंगे जो रेलिवेंट है to your exam, PYQs discuss करेंगे, विजन आईएएस की जो चेक्ड आंसर कॉपीज होंगी टॉपर्स की, उन पे भी वीडियोस मैं लेके आऊँगी। एंड then uh, कुछ आपकी रिवीजन सीरीज भी चलेगी जो आपके प्रीलिम्स के बाद काम आएगा, एंड क्विक रिवीजन आप वहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, तो ये जो मेरे वीडियोस हैं ये upsc and state PSC sociology के लिए हैं। मेरी इस पे चैनल पे मैं और भी कोर्सेज करवा रही हूँ, तो वो वीडियोस आपके काम के नहीं हैं। sociology स्टूडेंट्स के लिए सिर्फ ये वाले वीडियोस आपको देखने हैं। एंड टाइम टू टाइम मैं कौन से नए वीडियोस लेके आऊँगी आप लोगों के लिए, वो मैं आपको अपडेट करती रहूँगी टेलीग्राम ग्रुप पे, इसीलिए वो ग्रुप आप ज़रूर ज्वाइन करें। तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। हमारा सिक्स्थ चैप्टर है करंटली पेपर बी का, social classes in india. ठीक है, हमें पता है जब हम इंडिया की बात करेंगे या क्लासेस की बात, क्लासेस कैसे डेवलप हुई इंडिया में, तो हम क्या करेंगे, इंडिया को हम डिवाइड करते हैं। प्री ब्रिटिश टाइम क्या रहा था स्ट्रक्चर, फिर ब्रिटिश टाइम पे कैसा रहा था, and post British that is post independence era, तब हमारा जो क्लास स्ट्रक्चर था वो कैसा था। ठीक है, तो देखते हैं आगे, स्टार्ट करते हैं। हमने पढ़ा मार्क्सिस्ट थियरी में, मार्क्सिस्ट ने क्लास को क्या बोला था, in terms of the relation with the means of production. That means या तो आप ओन ओनर हो, आप ओन करोगे मीन्स ऑफ प्रोडक्शन को, या तो you will be owned by them. ठीक है, ये हमने कार्ल मार्क्स में डिटेल में पढ़ लिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो वो थिंकर आप कार्ल मार्क्स जाके आ, मेरी इस पे प्लेलिस्ट पे देख सकते हैं, वो पेपर ए में हमारा कंप्लीट हो गया। तो अकॉर्डिंगली इन्होंने हमें कहा क्लासेस आपकी टोटल दो होती हैं, हैव्स की एंड हैव नॉट्स की, या आप उनको बर्जुआ या प्रोलेटेरिएट्स भी बोल सकते हो। ठीक है, ये इनका कहना था। उसके बाद हमने वेबर पढ़ा, वेबर ने भी हमें क्लासेस के बारे में कहा। तो वेबर ने हमें क्या कहा, वेबर ने कहा हमारे पास टोटल तीन क्लासेस होती हैं। ठीक है, तीन क्लासेस होती हैं, दैट इज ए क्लास, तीन क्लासेस नहीं, तीन जो है आपके स्ट्रेटिफिकेशन के टाइप्स होते हैं, क्लास, स्टेटस एंड पार्टी। ठीक है, तो तीन लाइंस पे आप सोसाइटी को डिवाइड कर सकते हो। तो क्लास के बेसिस पे आप उसको स्ट्रेटिफाई कर सकते हो, या तो स्टेटस के बेसिस पे एंड या पार्टी के बेसिस पे। इसमें जो क्लास डायमेंशन उन्होंने कहा, इन्होंने ये अग्री करते थे मार्क्स से कहीं ना कहीं कि जो क्लास है वो आपका इकोनॉमी से रिलेटेड है। तो क्लास को इन्होंने कहा वो इंसान की मार्केट सिचुएशन है। <clears throat> ठीक है, एंड देन इन्होंने हमें और दो टर्म्स भी दिए थे। स्टेटस जो इन्होंने कहा था सोशल एस्टीम से रिलेटेड है, एंड आपका party is your related to your political parties, political ideology वगैरह। ठीक है, उन बेसिस पे आप क्या करते हो, सोसाइटी में डिवीजन क्रिएट कर सकते हो, सोसाइटी को आप डिस्टिंग्विश कर सकते हो। तो ये मार्क्स का एंड वेबर का कहना था।
अगर देखें हम क्लास को, तो जो बड़े थिंकर्स हमारे दो गुजरे हैं उन्होंने क्लास को किससे रिलेट किया, इकोनॉमी से। तो ये कहना ग-, गलत नहीं होगा, कहीं ना कहीं आप क्लास को किससे रिलेट कर सकते हो, आपके इकोनॉमिक बेसिस से, ठीक है। जब हम इकोनॉमिक बेसिस से क्लास को रिलेट करते हैं तो हम बोल सकते हैं कि ये एक रिलेटिवली मॉडर्न फिनोमेना है, क्योंकि वो इकोनॉमिक बेसिस बेसिकली आपका क्या है, वो तब का टाइम है जब आपकी मार्केट इकोनॉमी आई। दैट मीन्स जब आपकी प्रोडक्शन किस पे बेसिस हुई, law of demand and supply, उसको हम मार्केट इकोनॉमी बोलते हैं, law of demand and supply पे हुई। प्लस आपका जब इंडस, और ये सब चीज़ें कब होने लगी मार्केट इकोनॉमी, ये हुई आपकी इंडस्ट्रियलाइजेशन के साथ। तो जब ये दो प्रोसेसेस स्टार्ट हो गए तभी सही मायनों में आपका जो क्लास सिस्टम है या एक वेल डिफाइंड क्लास स्ट्रक्चर है वो सामने आया। अब अगर इंडिया की बात करें, इंडिया में ये सब चीज़ें कब होने लगी, थोड़ा अगर रुडिमेंट्री फॉर्म में भी थोड़ा बहुत अगर इंडस्ट्रियलाइजेशन कहीं ना कहीं हुई तो ब्रिटिशर्स के टाइम पे। प्री ब्रिटिश एरा में हमारा क्या था, एग्रेरियन इकोनॉमी थी, अभी भी एग्रेरियन इकोनॉमी ही है, लेकिन प्री ब्रिटिश एरा में क्या था, हमारा मोस्टली जो काम था वो एग्रीकल्चर रिलेटेड होता था, तो उतना वेल डिफाइंड क्लास स्ट्रक्चर नहीं था। इनफैक्ट कास्ट स्ट्रक्चर इतना स्ट्रांग था कि वो ओवरशैडो करता था आपके क्लास डायमेंशंस को। वही बातें यहाँ पे लिखी हुई हैं। क्लासेस जो है मॉडर्न, रिलेटिवली मॉडर्न फिनोमेना है and became more refined and differentiated after the arrival of market economy and industrialisation. जो राइज एंड ग्रोथ है इंडियन सोशल क्लासेस की है, ये हम देख सकते हैं कब से, आपका जब बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉलोनियलिज्म हुआ and even today it has the imprints of that association, ठीक है। तो स्टार्ट कब से हुआ, जब आपका वो स्ट्रक्चर ऑफ कॉलोनियलिज्म स्टार्ट होने लगा, दैट मीन जब इंडिया एक कॉलोनी बनी ब्रिटिश की और वो यहाँ पे आए, थोड़ी बहुत इंडस्ट्रीज फैक्ट्रीज वगैरह उन्होंने इस्टेब्लिश की, एग्रीकल्चर में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस लेके आए वो। उनके, अ, आने से पहले एग्रीकल्चर में वेल डिफाइंड क्लास स्ट्रक्चर आपका नहीं था, लेकिन उनके आने के बाद जो एग्रीकल्चर में उन्हें काम किया, जैसे वो रेवेन्यू सेटलमेंट्स लेके आए, ठीक है, या टेनेंट्स को कहीं पर राइट्स को उन्होंने राइट देने की कोशिश की, तो वो एक डिस्टिंक्ट क्लासेस बनी। आपका एब्सेंटी लैंडलॉर्डिज्म वाला, एब्सेंटी लैंडलॉर्ड्स वो एक क्लास बने। क्यों? क्योंकि लैंडलॉर्ड जो रेंट पे नहीं कर पाते थे उनकी लैंड उनसे ली जाती थी, उसका ऑक्शन होता था एंड हाईएस्ट बिडर जो है उसको लैंड, अ, मिल जाती थी। फिर वो जो, अ, जिसको लैंड मिलती थी वो लैंडलॉर्ड क्लास, अ, कैटेगरी का नहीं भी होता था, ठीक है, वो कहीं और रहता था और वो लैंड, अ, लेके उस पे बाद में काम करवाता था। तो वहाँ से हमारी और एक क्लास बनी थी एब्सेंटी लैंडलॉर्ड्स की, ये भी हमने पिछले लेक्चर्स में जो है अच्छे से एक्सप्लेन मैंने आप लोगों को ये सब कुछ किया था, ठीक है। This is not to say that जो क्लास फिनोमेना है वो एब्सेंट था प्री ब्रिटिश इंडियन सोसाइटी में, एब्सेंट नहीं था, लेकिन उतना वेल डिफाइंड नहीं था, वो लेस प्रोनाउंस था, ठीक है। Even when there was a marked class dimension, ये ओवरशैडो था by caste component and other traditional forms of stratification, ठीक है, क्योंकि आपका कास्ट कंपोनेंट इतना ज़्यादा हाई था वो ओवरशैडो करता था आपके क्लास डायमेंशंस को। In fact only sphere where class dimension showed itself in a pronounced manner, वो कहाँ पे था?
वो एक रूलर्स और रूल्ड के बीच में था, जैसे किंग वगैरह थे आपके और सब्जेक्ट्स, तो आप सबसे बड़ी क्लास बोल सकते हो किंग और जो उनके सब्जेक्ट्स होते थे, ठीक है, रूलर और रूल्ड। तो यही एक बड़ी क्लास जो है एग्जिस्ट करती थी, क्लास सिस्टम आपके, अ, प्री ब्रिटिशर, अ, प्री, प्री ब्रिटिश एरा में। यही बात यहाँ पे लिखी है, with all structure constraints and its limitations, जो कॉलोनियलिज्म है also guaranteed that the security of private property and sanctity of contracts, the basic legal elements required for the market led growth. तो ब्रिटिशर्स ने अपने साथ क्या लाया, प्राइवेट प्रॉपर्टी का कॉन्सेप्ट भी ज़्यादा ब्रिटिशर्स के आने के बाद आया, एंड सैंक्टिटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, क्योंकि उन्होंने सब चीज़ों को एक कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस और लीगल बेसिस पे किया, ठीक है। तो उन्होंने ये सारे एलिमेंट्स जो है मार्केट इकोनॉमी यहाँ पे इंट्रोड्यूस किए। तो इससे क्या हो गया, क्लास स्ट्रक्चर आपका और ज़्यादा स्ट्रांग और वेल डिफाइंड होता गया, क्योंकि जब प्राइवेट प्रॉपर्टी आप एक्यूमुलेट करते हो तो नेचुरली कोई एक क्लास हाई क्लास बन जाएगी, कोई एक मिडिल क्लास बन जाएगी, और जिनके पास कोई प्रॉपर्टी नहीं है वो लो क्लास बन जाएँगे, ठीक है। तो ऐसे करके एक स्ट्रक्चर बन गया। और जब आपके कॉन्ट्रैक्ट्स थोड़े लीगल हो गए तो दैट मीन्स अब आप बाउंड हो एक कॉन्ट्रैक्ट में काम करने के लिए, आप अकॉर्डिंगली काम करोगे, चाहे वो लेबर तबका हो या जिसका वो कॉन्ट्रैक्ट है, एम्प्लॉयर जो है जिसने कॉन्ट्रैक्ट दिया है वो भी बाउंड हो जाएगा वैसे काम करने के लिए, ठीक है। तो इसे, इन सब चीज़ों से क्या होगा, आपका एक वेल डिफाइंड क्लास स्ट्रक्चर जो है वो सामने आएगा। अब एग्रेरियन स्ट्रक्चर देखते हैं, agrarian class structure in Indian society. D B Bottomore ने कहा कि जो social classes हैं they are the characteristics, they are the characteristic feature of the industrial societies, ठीक है। वो किसके, अ, हैं फीचर्स, इंडस्ट्रियल सोसाइटीज के। ब्रिटिश रूल से पहले हमारा जो सरप्लस था वो काफ़ी कम था, ठीक है। सरप्लस कम क्यों था, क्योंकि यूजुअली लोग सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व थे। सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर क्या होता है, लोग वही प्रोड्यूस करते हैं जो उनको खाने की ज़रूरत होती है, तो एक्स्ट्रा कुछ नहीं बचता है उनके पास, एक्स्ट्रा कोई प्रॉफिट नहीं बचता है, ठीक है। हैंड टू माउथ की लाइफ है, जो आपने ग्रो किया वही आपने खाया और आपकी ज़िंदगी अच्छी चल रही है। जो एक्स्ट्रा प्रॉफिट आपका बचना शुरू हो जाता है उसको आप सरप्लस बोलते हो। तो ब्रिटिशर्स के आने से पहले सरप्लस अवेलेबिलिटी बहुत कम थी, इस वजह से stratification in terms of class जो है वो नॉन एग्जिस्टेंट था, क्योंकि उतना ज़्यादा सरप्लस भी नहीं था, तो सारी सोसाइटी को अग्रेरियन सोसाइटी बोला जाता था, दैट इज अ पेजेंट सोसाइटी, ठीक है। एंड इनफैक्ट ये काफ़ी बार बोला गया है कि जो सॉइल है grows caste and machine grows class. तो पहले ये बिलीव होता था जैसे आप एग्रीकल्चर रिलेटेड काम करते हो तो वहाँ पे कास्ट डायमेंशन ज़्यादा होंगे, और जैसे ही मशीन दैट मीन्स आपका इंडस्ट्रियलाइजेशन वाला मैकेनाइजेशन वाला टाइम आएगा, आपको जो क्लास स्ट्रक्चर है वो इन्हेंस हो जाएगा। लेकिन over the period of time ये नोशन भी जो है चेंज हो गया है। Now it is both land and machine that give birth to the Class structure in agrarian India, ठीक है। अर्बन एरियाज में जहाँ एजुकेशन, इंडस्ट्री, एम्प्लॉयमेंट है वो डिटरमिन करते हैं क्लास स्ट्रक्चर। रूरल एरियाज में क्या करते हैं, किसके पास कितनी लैंड है, दैट इज your land holding quantum as well as education skills and other production resources which define social structure. तो जब हम अर्बन एरिया में बात करते हैं, आपके क्या मार्कर्स हैं क्लास डायमेंशन के, आपके एजु-, एजुकेशन, इंडस्ट्री, एम्प्लॉयमेंट वगैरह। और जब हम रूरल एरियाज की बात करते हैं तो पहला फैक्टर ये आता है किसके पास कितनी ज़मीन है, एंड then बाकी चीज़ें भी है, एजुकेशन वगैरह, वो भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। द टर्म, जब हम एग्रेरियन सोशल स्ट्रक्चर बोलते हैं, इसमें आपका कास्ट, क्लास, लैंड ओनरशिप, जजमानी सिस्टम वगैरह सब आता है। लेकिन जब हम एग्रेरियन क्लास स्ट्रक्चर बोलते हैं तो इट इज़ रियली, um, मेनली जो है, um, the component of your economy, ठीक है। तो इकोनॉमिक डायमेंशन जो है वो इंक्लूड होता है आपके एग्रेरियन क्लास स्ट्रक्चर में। लेकिन जब हम एग्रेरियन सोशल स्ट्रक्चर बोलते हैं तो इसमें सोसाइटी के सारे कंपोनेंट्स आते हैं, चाहे वो आपका कास्ट हो, आपकी क्लास हो, आपका जैसे इकोनॉमिक सिस्टम भी आ गया, तब जजमानी सिस्टम चलता था, या लैंड ओनरशिप है, वो सारा इसमें इंक्लूडेड है। तो आप बोल सकते हो जो क्लास स्ट्रक्चर है, एग्रेरियन क्लास स्ट्रक्चर, वो एक सबसेट है आपके किसका, एग्रेरियन सोशल स्ट्रक्चर का, ठीक है। <clears throat> लैंड जो है वो सेंट्रल एलिमेंट है एग्रेरियन सोशल स्ट्रक्चर की इन इंडिया, और जो caste, class and land ownership है वो आपस में दे आर इंटर इंटरवोवन, ठीक है। पहले मैं देखती हूँ आपको ये विजिबल है। हम्म, जो एग्रेरियन सोशल स्ट्रक्चर है इंडिया का, लैंड उसका सेंट्रल एलिमेंट है and caste, class and land ownership जो है they are closely woven around it. तो मेन क्या आता है आपका लैंड, जब हम किसकी बात करते हैं आपके एग्रेरियन सोशल स्ट्रक्चर की भी। तो जो डोमिनेंट लैंड ओनरशिप ग्रुप्स हैं दे आर यूजुअली मिडिल और हाई रैंक्ड। तो आपकी रैंकिंग इसी पे होगी, जिनके पास ज़्यादा लैंड है वो हाई रैंक होंगे, कम लैंड वाले मिडिल, एंड जो विदाउट लैंड है वो कहाँ से आएंगे, सबसे जो लोएस्ट रैंक, रैंक सेक्शन होगा सोसाइटी का वो होगा जिनके पास कोई लैंड नहीं है, जो आपके लैंडलेस पेजेंट्स होते हैं, जिनको हम शेयर क्रॉपर्स भी बोलते हैं, ठीक। अब आगे देखते हैं क्लासेस, एग्रेरियन क्लासेस क्या थी हमारी प्री ब्रिटिश इंडिया में। प्री ब्रिटिश इंडिया में लिटिल सरप्लस अवेलेबिलिटी थी, तो काफ़ी कम डिफरेंशिएशन थी among the village population class terms में। Little differentiation existed among the village population at the material level, क्योंकि आपका सरप्लस नहीं था। तो जो क्लास डायमेंशन है ये हमेशा ओवरशैडो रहा था by the caste dimension setup. Economic setup में भी जो क्लास डायमेंशन है <clears throat> वो किसके अंडर था, आपके कास्ट डायमेंशन के अंडर, क्योंकि सरप्लस इतना नहीं था कि हर कास्ट जो है वो इम्प्रूव कर सके खुद को। यूजुअली जो रिलेशन थे वो किससे डिफाइन होते थे, आपके जजमानी प्रैक्टिस चलता था। जजमानी मैंने आपको पहले भी कहा, उसमें एक जजमान होता था जो हाई कास्ट का होता था, एंड एंड कामीन होता था वो लो कास्ट का होता था। जो कामीन हो गए जैसे आपके वॉशरमैन हैं, आपके टेलर्स, ये आपके बार्बर्स हो गए, ठीक है, नाई हो गए, वॉशरमैन हो गए, या जो घर में काम करते हैं वो सब लोग हो गए, वो सारे इसमें आते हैं कामीन में। एंड जबकि हाई कास्ट है वो आपके जजमान हो गए। तो वो क्या करते थे कामीन, वो सर्विस प्रोवाइड करते थे जजमान को एंड इन रिटर्न ये इनको कैश देते थे या kind, that means grains, clothes वगैरह या कुछ कैश देते थे। तो ये इनका इकोनॉमिक सेटअप चलता था। आप अगर इसमें भी आप देखो जो दो क्लासेस हैं इसमें भी कहीं ना आपको कास्ट कंपोनेंट देखने को मिलेगा, क्योंकि जो जजमान थे वो हाई कास्ट को बिलोंग करते थे एंड जो कामीन थे वो सो कॉल्ड लो कास्ट को बिलोंग करते थे। तो जो रिलेशनशिप है was based on a system of reciprocal exchange, क्योंकि आपको रिटर्न में कैश या काइंड दिया जाता था। हाउएवर जो पार्टिसिपेशन है इस रेसिप्रोकल एक्सचेंज की वो इक्वल टर्म्स पे नहीं थी, वो किससे डिटरमिन होती थी, आपके कास्ट से। ऐसा नहीं है कि हाई कास्ट का कोई इंसान कामीन भी बन जाए या लो कास्ट का जजमान भी बन जाए, नहीं, ये हाई कास्ट जजमान होते थे एंड लो कास्ट आपके कामीन होते थे। द होल सोसाइटी जो थी वो एग्रेरियन थी, centred on agriculture. Agrarian classes are were largely understood in terms of ruler and the ruled only, ठीक है, ये एग्रेरियन क्लास थी पहले की, जैसे मैंने आपको पहले भी कहा। Factors that limited the emergence of class were absence of private property नहीं थी, ओनरशिप राइट ओवर लैंड नहीं थे, अंडर डेवलप्ड मार्केट इकोनॉमी थी, कम्युनल प्रोडक्शन थी, दैट मीन्स इकट्ठे सारे प्रोड्यूस करते थे एंड जो प्रॉफिट है वो भी सारे इकट्ठे लेते थे, तो कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी का कॉन्सेप्ट नहीं था। तो जब किसी इंसान का किसी एक चीज़ पे होल्ड ही नहीं हो तो वो अलग डिस्टिंग्विश या डिफरेंशिएटेड क्लास कैसे बन सकती है। क्लासेस तभी बन गई ना जब अलग अलग कैटेगरीज आ गई। अलग अलग कैटेगरीज आने के लिए हमारे पास अलग अलग प्राइवेट प्रॉपर्टी होनी चाहिए। किसी के पास टू परसेंट होगी, किसी के पास थ्री परसेंट, किसी के पास फोर परसेंट, तो ही वो अलग क्लासेस बनेंगी। तो वो यहाँ पे सब देखने को नहीं मिला था, ठीक है। तो जब मुगल रूल खत्म होने वाला था, some of the some form of wide spread money economy जो थी वो वाज ऑलरेडी इन प्लेस, या आपने हिस्ट्री में पढ़ा होगा, और मार्केट मैकेनिज्म थोड़ा बहुत डेवलप होने लगा था, और नई क्लासेस में मर्चेंट, ट्रेडर्स, बैंकर्स वगैरह थोड़े रूडिमेंट्री फॉर्म में, बिल्कुल ही अर्ली फॉर्म में डेवलप हमारे होने लगे थे, ठीक है। लेकिन अगर नंबर उनका देखा जाए वो अभी भी they were overshadowed by an agrarian structure जो ऑलरेडी प्रेजेंट था, ठीक है। तो ये था आपका थोड़ा बहुत प्री ब्रिटिश इंडिया में आ, कौन सा आपका एग्रेरियन क्लास स्ट्रक्चर चलता था। अब हम देखते हैं एग्रेरियन क्लास स्ट्रक्चर आपका ब्रिटिश इंडिया में। ब्रिटिश रूल इन इंडिया, उन्होंने इंट्रोड्यूस किया concept of private property at a scale which was not witnessed before in the Indian history. अब इसका क्या मतलब हुआ, अभी मैंने आपको कहा पहले क्लासेस क्यों नहीं डेवलप हुई या वेल डिस्टिंग्विश क्यों नहीं थी, क्योंकि प्राइवेट एक्यूमुलेशन नहीं थी, ठीक है, प्रॉपर्टी का प्राइवेट जो है ओनरशिप वो नहीं थी। तो इन्होंने प्राइवेट प्रॉपर्टी का कॉन्सेप्ट लाया। कैसे? इन्होंने जैसे लैंड रेवेन्यू सेटलमेंट पॉलिसीज लाई अलग अलग, इन्होंने लैंड सर्वेज कंडक्ट किया, फिर अकॉर्डिंगली इन्होंने लैंड लॉर्ड्स को पावर दे दिया रेवेन्यू कलेक्ट करने के लिए, या इन्होंने किसको पावर दिया, ब्रिटिश ऑफिशियल्स को। तो इन चीज़ों से क्या हुआ, पहले हमने पढ़ा कम्युनल ओनरशिप ऑफ लैंड थी, कम्युनल ओनरशिप ऑफ प्रोडक्शन थी, ठीक है, कम्युनिटी बेस्ड काम होता था एंड लोग सब्सटेंस फार्मिंग ही ऑल्दो करते थे, लेकिन उनका गुजारा हो रहा था। अब जब इन्होंने किसी एक ग्रुप को बोला कि आपको रेंट पे करना है, किसी एक ग्रुप को ज़्यादा पावर दे दिया, तो कहीं आपका जो प्राइवेट प्रॉपर्टी वाला कॉन्सेप्ट है वो इंडिया में आना शुरू हो गया।
उन्होंने मनी में पेमेंट करवाई, कैश में कहा टैक्सेस पे करो। उससे एक और चीज़ हो गई, जब कैश में टैक्सेस पे करने इनको पर पड़ा पेजेंट्स को, तो रूरल इंडेटनेस बढ़ गई, क्योंकि वो कर्जा लेने लग गए। उनके पास इतना तो वो ग्रो कर नहीं पाते थे कि इतना टैक्स पे करे जितना उन पे इम्पोज करते थे। तो वो क्या करते थे, मनी लेंडर्स की क्लास आ गई, उन मनी लेंडर्स से वो क्या करते थे, कर्जा लेते थे। तो मनी लेंडर क्लास जो है ये भी सामने आने लगी, ठीक है। उन्होंने मनी इकोनॉमी लाई, इससे ट्रांसफॉर्म हो गई society from peasant society to agrarian class society. तो पहले पेजेंट सोसाइटी थी, कम्युनल प्रोडक्शन होती थी, ठीक है। पेजेंट्स जो है वो काम करते थे एंड इन रिटर्न वो क्या करते थे, किंग्स को क्या देते थे, जो उन्होंने जितना प्रोड्यूस किया उसी क्रॉप का कुछ परसेंट वो उसको उनको एज प्रॉफिट दे देते थे। लेकिन अब अग्रेरियन क्लास सोसाइटी आ गई, अब इनको बोला कि इतना आपको परसेंट टैक्स पे करना है, एक जमींदार को पावर दे दिया, उन जमींदार ने क्या किया, आपको एक्सप्लॉइट करना शुरू किया, ठीक है। इम्पॉवरिशमेंट हो गई पेजेंट्स की, उनका हाल बहुत ही ज़्यादा बुरा हो गया, उनकी एक्सप्लॉयटेशन मास स्केल पे होने लगी। तो इस सबसे क्या हो गया, एक अग्रेरियन क्लास स्ट्रक्चर जो है वो सामने आने लगा, जिसमें आपके जमींदार हैं वो हाई क्लास बन गए, उसके बाद आपके फार्मर्स, रिच फार्मर्स आ गए, फिर स्मॉल मार्जिनल फार्मर्स आ गए, ठीक है, फिर आपके पेजेंट्स आ गए एंड आपके लास्ट में शेयर क्रॉपर्स। तो ये सारा स्ट्रक्चर किसे डेवलप हो गया, जो ट्रांसफॉर्म किया था सोसाइटी ने, ब्रिटिश इंडिया ने एक पेजेंट सोसाइटी को किसमें, अग्रेरियन सोसाइटी में। जो इकोनॉमिक पावर वो भी उन्होंने अपने वो जो रूल्स हैं, स्टैंडर्ड रूल्स, वो सबके लिए लेके आए। New methods of fixing land revenue जो थे उससे हायरार्की आ गई रूरल सोसाइटी में। मैंने आपको कहा कैसे, क्योंकि रेवेन्यू जो है आप कैश में पे करना होता था, तो जिनके पास कैश होता था वो पे करते थे, जिनके पास नहीं होता था वो मनी लेंडर्स के पास जाते थे, तो मनी लेंडर्स की एक क्लास आ गई, ठीक है। It also promoted commercialisation of agriculture आ गया, तो दैट मीन्स कैश क्रॉप्स वगैरह प्रोड्यूस करने लगे आपके टी कॉफ़ी, जिनसे उनको बेनिफिट मिलता होता। तो उस बेनिफिट के चक्कर में क्या हुआ था, फेमीन्स आना शुरू हो गए लोगों के पास। अब जो जो खाते वो वो उगा नहीं पाते थे, उनको ज़्यादा किस कौन सी चीज़ें उनको उगानी पड़ती थी, ग्रो करनी पड़ती थी, जो बेनिफिशियल हो प्रॉफिट वाइज ब्रिटिशर्स के लिए। अर्लियर जो विलेज इंडस्ट्री एंड इंडस्ट्री हैं coexisted and served as a basic pillar of self sufficiency of village. Early village industry से मैंने कहा पहले बोला जाता है, हर मैंने आपको पहले भी बात बोली है कि हर घर जो था वो एक इंडस्ट्री था, स्मॉल लेवल पे काम होते थे, चाहे वो हैंडलूम का काम हो, ठीक है, या कोई पॉटरी मेकिंग का हो, तो वो सारी चीज़ें जो है आहिस्ता आहिस्ता ब्रिटिशर्स ने ख़त्म करी। अब न्यू रेवेन्यू सिस्टम आ गया, मार्केट फोर्सेस वगैरह आ गए, उससे आपके जो विलेज डायनामिक्स हैं वो दिखने लगे। लैंड रेवेन्यू रेट्स जो थे वो इतनी ज़्यादा हाई थे ज़मींदारी एंड रोटवारी एरियाज में कि जो लैंड है now came in the hands of zamindars, middleman and businessman. तो ये सारी क्लासेस जो हैं आपकी स्लोली इमर्ज होने लगी इनकी लैंड रेवेन्यू पॉलिसीज़ की वजह से और इनकी प्राइवेट जो है प्रॉपर्टी वो इंट्रोड्यूस करने की वजह से। Those agriculturists who couldn't pay the revenue वो स्ट्रिप्ड ऑफ their land, और उनकी लैंड जो थी वो हाईएस्ट बिडर को बेची जाती थी। वो जो बिडर थे वो ऑफन नॉन ज़मींदार्स होते थे या उनको एब्सेंटी लैंडलॉर्ड्स बोलते हैं। वो ऑक्शन करके ज़मीन तो खरीद लेते थे पर देन वो, वो लैंडलॉर्ड नहीं होते थे, तो उनका वो रिलेशन नहीं होता था ज़मीन के साथ, वो खरीद के कहीं और चले जाते थे, उस लैंड पे वो किसी और को काम करने के लिए देते थे। तो हमारे पास नई क्लास आ गई आपके एब्सेंटी लैंडलॉर्ड्स की। तो ऐसे करके क्या हुआ, ब्रिटिशर्स के आने के बाद एक अग्रेरियन क्लास स्ट्रक्चर जो है वो सामने आता रहा। मनी लेंडर्स एंड जमींदार जो हैं they evolve as the as the new state of the rural आपका अग्रेरियन सोशल स्ट्रक्चर, ठीक है, जमींदार और आपके मनी लेंडर्स, क्यों मैंने आपको मनी लेंडर्स बताया, ठीक है। Creation of new classes of zamindars provided social support to the British who could have found it difficult to manage India alone. अब जो कॉलोनियल आपके रूलर्स थे, एडमिनिस्ट्रेटर्स थे, वो उतना वेल वर्स नहीं थे इंडियन सोसाइटी से, इंडियन विलेजेस से, ठीक है। तो उनने क्या किया, उन्हें ज़मींदार्स का काम लिया, ज़मींदार्स को बोला इतना हमें रेंट जो है वो पे करो। फिर ज़मींदार्स फर्दर क्या करने लगे, वो पेजेंट्स को और ज़्यादा रेंट उनसे डिमांड करने लगे ताकि ज़मींदार्स अपना भी प्रॉफिट बीच में निकाल पाएँ। तो ज़मींदार्स ने एक सपोर्ट दिया ब्रिटिश को, ठीक है, और क्या किया, पेजेंट्स को क्या किया, बहुत ही हाई लेवल पे एक्सप्लॉइट किया। एक्सप्लॉयटेशन हुई किनकी, पेजेंट्स की, बहुत हाई लेवल पे। फिर आगे देखते हैं, ए आर देसाई ने कहा स्टेट जो थी acted as a supra landlord and appointed landlord. तो आप बोल सकते हो फिर बाद में जो लैंडलॉर्ड्स थे इनको किसको जवाब देना होता था, आपके ब्रिटिशर्स को। तो जो स्टेट है वो खुद एज बड़ा लैंडलॉर्ड एक्ट करने लगी और फर्दर आगे लैंडलॉर्ड को अपॉइंट करने लगी, जो फर्दर क्या एक्सप्लॉइट करने लगे किनको, आपके जो लो मार्जिनल फार्मर्स हैं जैसे आपके पेजेंट्स वगैरह को। A R Desai conceptualise agrarian class structure as a three tier system. तो इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा फर्स्ट क्लास कौन सी हुई आपकी, अपर क्लास जिसमें आपके एब्सेंटी लैंडलॉर्ड्स थे। सेकंड टीयर हो गया आपका मिडिल क्लास जिसमें सब लैंडलॉर्ड्स थे, और बॉटम में कौन हो गया आपके marginalise farmers, peasants and share croppers, ठीक है। तो ए आर देसाई का अभी तक हम सिर्फ इसकी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग ले रहे थे कि कैसे चेंजेस आई है। अब अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो आपको कुछ थिंकर्स के नाम जरूर लिखने होंगे और उन्होंने क्या क्लास स्ट्रक्चर दिया था। आगे हम और भी देखेंगे डैनियल थॉर्नर वगैरह का उन्होंने क्या दिया था एंड बाकियों का भी। तो ए आर देसाई ने क्या दिया था, फर्स्ट ईयर में इन्होंने कहा था सबसे ऊपर कौन से इन्होंने रखा था, एब्सेंटी लैंडलॉर्ड्स, उसके बाद आपके सब लैंडलॉर्ड्स हो गए, एंड थर्ड टीयर में इनने किनको रखा था, आपके farmers, peasants and share croppers को, ठीक है। इनमें से जो तीन में सबसे लोएस्ट लेवल पे होते हैं वो आपके शेयर क्रॉपर्स होते हैं कि जिनके पास लैंड वगैरह कुछ भी नहीं होता है, वो आपकी लैंड पे बस थोड़ा बहुत काम करना उनको अलाउड होता है। पेजेंट्स होते हैं आपके, और सबसे ऊपर आपके फार्मर्स आते हैं। पेजेंट्स क्या होते हैं, वो उनको लैंड पे वो काम करते हैं एंड उसकी जगह वो आपको रेंट पे कर, आपको रेंट उनको लैंडलॉर्ड्स को पे करना पड़ता है, ठीक है, आपको नहीं पे करते, लैंडलॉर्ड्स को पे करते हैं। एंड देन फार्मर्स हो गए आपके जो लैंड से ज़्यादा अटैच होते हैं, उनको वहाँ पे होम स्टेड राइट्स भी मिलते हैं, पेजेंट्स को भी मिलते हैं, पर फार्मर्स की यूजुअली पोजीशन जो होती है पेजेंट से थोड़ा बेहतर होती है, ठीक है। और जो शेयर क्रॉपर्स होते हैं उनके पास वहाँ होम स्टेड राइट्स नहीं होते, दैट मीन्स वो वहाँ पे रह नहीं पाते, आपको रेंट का भी उनको सिस्टम ये नहीं है, उनको वो ये क्या करते हैं, वो जो आ, इस फील्ड पे वो काम करेंगे कुछ परसेंटेज अपने क्रॉप्स का वो आपको दे देते हैं, तो वो आपके सबसे लोएस्ट वाले होते हैं शेयर क्रॉपर्स, ठीक है। तो जो लैंड टेन्योर सिस्टम था was not uniform across India, classes also develop differently across colonial India. तो जो कॉलोनियल इंडिया में एक जनरल एग्रेरियन स्ट्रक्चर नहीं बना था, हर जो आपको अलग अलग उसमें रीजनल वेरिएशंस भी देखने को मिली थी। वो रीजनल वेरिएशंस क्योंकि इंडिया में इंडिया एक सोसाइटी ही काफ़ी जो है डाइवर्स सोसाइटी है, तो वहाँ हर जगह आपको कोई ना कोई वेरिएशन देखने मिलेगी। आपको नॉर्थ अलग मिलेगा देखने को, साउथ अलग मिलेगा, सेंटर अलग मिलेगा। तो अकॉर्डिंगली जो क्लास स्ट्रक्चर डेवलप हुआ था वो भी डिफरेंट था अक्रॉस इंडिया, वो पूरा एक यूनिफॉर्म स्ट्रक्चर डेवलप नहीं हुआ था। तो ये था ब्रिटिशर्स के टाइम पे क्या क्लास स्ट्रक्चर रहा। <clears throat> उसके बाद आते हैं हम पोस्ट इंडिपेंडेंस टाइम पे। तो पोस्ट इंडिपेंडेंस टाइम में हमें दो चेंजेस एग्रेरियन इकोनॉमी को देखने एग्रेरियन इकोनॉमी में देखने को मिली थी। पहला था आपका सिग्निफिकेंस ऑफ एग्रीकल्चर जो है वो डिक्लाइन हुआ था and it became only a marginal sector of the economy. Significance of agriculture decline हुआ। अभी भी जो मेजर पॉपुलेशन थी वो थी इन्वॉल्व एग्रीकल्चर के साथ, लेकिन उनका जो कंट्रीब्यूशन था नेशनल इनकम में एंड आपके जीडीपी में वो कंट्रीब्यूशन काफ़ी कम था। ये आप पढ़ोगे इकोनॉमी में primary sector, secondary sector, tertiary sector में आप देखोगे ये कि जो प्राइमरी सेक्टर है आपका एग्रीकल्चर, ऑल्दो परसेंटेज उसमें कितना इन्वॉल्व है एंड then कितना कम परसेंटेज जो है उसका वो कंट्रीब्यूशन आपके नेशनल इनकम में जाता है, आपकी जीडीपी में जाता है। तो आप बोल सकते हो पोस्ट इंडिपेंडेंस जो ये है एग्रीकल्चर ये डिक्लाइन होने लगा एंड एक मार्जिनल सेक्टर रह गया, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ डेटा दिया हुआ है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चेंज क्या आई कि agrarian sector in its internal social organisation, जो इसकी अपनी सोशल ऑर्गेनाइजेशन बनी हुई थी, अब अंदर जो इनका सोशल स्ट्रक्चर था उसमें भी आपको चेंजेस देखने को मिलेंगी। The social framework of agriculture production has experienced a sea change in India due to various factors. अब हमने कहा चेंजेस देखने को मिलेंगी लैंड रिफॉर्म्स की वजह से, एग्रेरियन मॉडर्नाइजेशन की वजह से, मार्केट इकोनॉमी की वजह से। क्या हो गया आपका स्ट्रक्चर जो है वो चेंज हो गया। लैंड रिफॉर्म्स में लैंड लेने लगे जमींदार से, वो लैंड्स की इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन की बात हुई, ऑल्दो सारी स्टेट्स में सक्सेसफुल नहीं रहा, लेकिन स्ट्रक्चर तो कहीं ना कहीं ऑल्टर हुआ ही आपका अग्रेरियन सोशल स्ट्रक्चर, ठीक है। और इस वजह से कहीं टेनेंट्स का बुरा हाल भी होने लगा, क्योंकि टेनेंट्स जो ज़मींदार थे वो डरते थे कि कहीं अगर हम टेनेंट्स को ज़्यादा ज़मीन दे दें तो कल को गवर्नमेंट जाके उनको ऑक्यूपेंसी राइट्स भी ना दे दे कि ज़मीन उन्हीं के हवाले कर दो टेनेंट्स के। तो इस वजह से टेनेंट्स की जो एक्सप्लॉयटेशन है वो भी कहीं ना कहीं बढ़ गई। आप मॉडर्नाइजेशन लेके आने लगे, आपकी मार्केट इकॉनमी डेवलप हो गई, तो आपके जो लेबर्स हैं वो कहाँ चले गए, आपके इंडस्ट्रियल वर्कर्स बन गए, वो आपके जो पेजेंट्स थे वो लेबर्स बन गए, मार्केट चले गए, ठीक है, इंडस्ट्रियल एरियाज में चले गए। तो ये सारे इश्यूज भी आ गए। अग्रेरियन स्ट्रक्चर में भी आपने मॉडर्नाइजेशन लाई, आपने मैकेनाइजेशन लाई, नई मशीन्स आप लेके आए अपने फार्म में, ठीक है, जहाँ पहले बैल गाड़ी वो जो बुल कार्ट चलाते थे, अब आप वहाँ पे एक ट्रैक्टर चलाते हो।
तो उससे भी काफ़ी ज़्यादा चेंजेस देखने को मिली हमें इस स्ट्रक्चर में, ठीक है। अब देखते हैं जो चेंजेस है वो थोड़ा हम एक्सप्लेन करेंगे। Factors which led to the change in the agrarian social structure in India, उसको हम कैसे बोल सकते हैं। एक तो टेक्नोलॉजिकल चेंजेस जो आई एंड मॉडर्नाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर, ठीक है। मॉडर्न इंडस्ट्री जो है उसने काफ़ी ज़्यादा मशीन्स लेके आए, इक्विपमेंट लेके आए, तो आपकी मैकेनाइजेशन होने लगी, फार्म मैकेनाइजेशन भी इसको बोला जाता है। तो प्लहिंग, आपको थ्रेशिंग और प्लहिंग जो पहले लोग करते थे अब वो मशीन से होने लगी, ठीक है। तो इससे क्या हो गया, जो लैंड ओनर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा कल्टिवेट करने लगे काफ़ी कम टाइम में, तो उनका जो प्रोडक्शन है वो भी बढ़ गया। अब वो सिर्फ hand to mouth subsistence farming पे नहीं रहे, तो इससे क्या हो गया, आपका सरप्लस जनरेट हो गया। तो एक जो फार्मर्स हैं जो थोड़े बहुत अच्छे कंडीशन में थे ब्रिटिशर टाइम पे, वो आपके रिच फार्मर्स बन गए। तो आपके फार्मर्स के बीच में भी सोशल स्ट्रक्चर चेंज होने लगा, आपके रिच फार्मर आ गए, फिर आपके accordingly marginal farmers, small farmers, ये सारी क्लासेस भी डेवलप होना शुरू हो गई। कमर्शलाइजेशन हो गई एग्रीकल्चर की, जैसे मैंने कहा कमर्शलाइजेशन में क्या हुआ, एग्रीकल्चर लैंड को एक कमर्शियल कमोडिटी बनाया कि वो वाले क्रॉप्स ग्रो करो जिनसे आपको फायदा मिले, कैश क्रॉप्स ग्रो करो और ज़्यादा जो आपके ये वीट राइस वगैरह है उन पे ध्यान नहीं दो। तो ऐसी सारी जो चीज़ें हैं वो भी सोसाइटी में होने लगी। तो इससे ऑल्टर हो गया रिलेशनशिप बिटवीन लैंड ओनर्स का एंड ट्रेडिशनल सर्विस कास्ट्स का। जजमानी सिस्टम जो है डिक्लाइन हो गया and almost vanished. Shift from the payment in kind mainly in the form of grain or produce to payment in cash became in vogue, ठीक है। तो अब क्या हो रहा था, आपका कमर्शलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर हो रही थी, हम कैश क्रॉप्स ग्रो कर रहे थे, तो जहाँ से हमारा जो मनी इकोनॉमी है थोड़ा बहुत वो डेवलप हो रहा था, ठीक है। अब कैश की बात होती थी, कैश में आपको रेंट पे करना पड़ता था, कैश आपको दिया जाता था। तो आहिस्ता आहिस्ता जजमानी सिस्टम मनी इकोनॉमी से ख़त्म होने लगा, फाइन। और आपकी पेमेंट जो है काइंड, दैट मीन्स पहले ग्रेन्स वगैरह में होती थी, अब आप ज़्यादा क्या ग्रो कर रहे हो, कैश क्रॉप्स, तो वो जो पेमेंट है वो भी किस में होने लगी, कैश में। अब वो कैश तो आने लगा, लेकिन अभी भी ऐसा नहीं है कि आपको खुला जो है पैसे वो मिलने लगे, काफ़ी कम था। उस कम कैश की वजह से क्या हो गया, जो परचेजिंग पावर था मार्जिनल सेक्टर्स का, दैट मीन्स परचेजिंग पावर क्या होता है कि आ, कितना वो गुड्स एंड सर्विसेज जो है वो खरीद पाते हैं अपने इनकम से। जो कैश किसी एक शेयर क्रॉपर के पास होगा, उस कैश से वो कौन सी चीज़ें हैं सामान अपने लिए खरीद सकता है। वो जो परचेजिंग पावर है उनका वो और कम होने लग गया उनका, क्योंकि कैश ऑल्दो उनको पे करते थे लेकिन वो कैश काफ़ी कम होता था जो नीड्स को फुलफिल नहीं कर पाता था। तो ये सारी प्रॉब्लम्स होगी। माइग्रेशन, क्योंकि traditional ties and tenancy relation जो है वो सारे ख़त्म होने लगे। एग्रीकल्चर लेबर्स जो है वो इंक्रीज हो गए and it soaked inter regional migration, ठीक है।
अब क्या हो रहा था, जैसे मैंने कहा डेवलपमेंट भी हो रही थी एग्रीकल्चर में ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से, तो कहीं पे ज़्यादा काम हो रहा था, तो जहाँ पे ज़्यादा काम हो रहा था वहाँ पे जो लेबरर्स हैं, फार्मर्स हैं, वो उन जगह पे जाते थे काम करने के लिए। जैसे आपका पंजाब, हरियाणा वगैरह, वहाँ पे ग्रीन रेवोल्यूशन का असर काफ़ी ज़्यादा देखने को मिला था। तो उनके पास ज़्यादा पैसे आते थे, ठीक है, ज़्यादा पैसे आते थे तो वहाँ ज़्यादा प्रोडक्शन होती थी, तो लेबर्स कहाँ जाते थे, माइग्रेट करके दूसरी जगह जाने लगे काम करने के लिए। सीजनल माइग्रेशन जो है ऑफ लेबर ये इंक्रीज हो गया, ठीक है। इनको हम जान, अ, ब्रीमैन ने इनको क्या बोला है, फुटलूज लेबर, और कोविड के टाइम पर उन्होंने इस पर स्टडी भी करी थी फुटलूज लेबर पे। ये वही हैं जो काम की वजह से एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं और इनके अपने कोई ऐसे राइट्स नहीं होते, इनको कभी भी रखा जा सकता है, कभी भी इनको निकाला जा सकता है, ठीक है, जिसको हम, अ, दूसरे अंडरस्टैंडिंग में कैजुअल लेबर भी बोलते हैं। ये फुटलूज लेबर का थोड़ा बहुत यहाँ पे लिखा हुआ है डच सोशियोलॉजिस्ट जैन ब्रीमैन ने, आप ये स्टडी भी कर सकते हो। बुक लिखी थी इन्हें नाम फुटलूज लेबर, इनमें इन्हें स्टडी किया था, अ, दो विलेजेस को साउथ गुजरात के, ठीक है। इन्होंने कहा था जो फुटलूज लेबर है उसको हायर एंड फायर कर सकते हैं according to the need of the employer and is also transferred for the duration of the job to destinations far away from the home area of the labourer. तो इस वजह से इन्हें कोविड नाइन्टीन ग्लोबल पेंडेमिक के टाइम पे इन्हें स्टडी की थी कि फुटलूज लेबर को कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी थी, ठीक है। तो ये थोड़ा बहुत इसकी स्टडी का है। अभी हम कंटिन्यू करते हैं अपना, हम क्या करें फैक्टर्स जिनकी वजह से सोशल स्ट्रक्चर जो है अग्रेरियन सोशल स्ट्रक्चर इंडिया में चेंज हो गया। तो technological commercialisation of agriculture, migration हमने देखा। फोर्थ मैंने आपको कहा लैंड रिफॉर्म्स भी लेके आए थे, तो उनसे भी काफ़ी ज़्यादा जो, अ, रिलेशन है वो ऑल्टर हो गया था land owners, tenants and agriculture labourers का। टेनेंट्स को काफ़ी रिलीफ मिला था काफ़ी जगह पे as a result of land reforms. ये हमने पहले पढ़ा है लैंड रिफॉर्म्स इन डिटेल, हमने डिस-, अ, जो है स्टडी किया हुआ है। यहाँ पे मैं इसको दोबारा एक्सप्लेन नहीं करूँगी, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, मेरे प्रीवियस लेक्चर्स देखने पड़ेंगे, ठीक है। ग्रीन रेवोल्यूशन, मैंने कहा ग्रीन रेवोल्यूशन की सक्सेस हो गई काफ़ी ज़्यादा, कुछ एरियाज में काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट, अ, जनरेट हो गया, तो फार्मर्स जो है वो काफ़ी रिच क्लास बन गई, जैसे आपके पंजाब, हरियाणा वगैरह में, ठीक है, उनको काफ़ी ज़्यादा फायदा हुआ इससे। This made the farm, rich farmers better off and worsen the condition of the landless and the marginal holders. तो ये क्लास काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो गई लैंड ग्रीन रेवोल्यूशन से, और जो ये वाली क्लास है उसको काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी हुआ। वो हमें इन डिटेल पढ़ना है आगे जाके जब हमारा ग्रीन रेवोल्यूशन वाला इम्पैक्ट हम पढ़ेंगे, ठीक है, वो एक सेपरेट चैप्टर में दिया हुआ है। मार्केटाइजेशन ऑफ लैंड, अब लैंड क्या हो गया आपका, मार्केट में आ गया, तो buying and selling of land वो सारी चीज़ें भी होने लगी, तो लॉट ऑफ इंटरमीडिएट क्लास उसकी वजह से भी इमर्ज हो गए। This and the other events like green revolution, industrialisation and land reforms, उनकी वजह से भी डिफरेंशिएशन ऑफ क्लास हो गया and social structure in rural area, ठीक है। अब कोई लैंड बेच रहा है, कोई लैंड खरीद रहा है, तो buying and selling of land हो गई, लैंड मार्केट में आना शुरू हो गई। अब लैंड प्राइवेट प्रॉपर्टी बन गई, अगेन हम वही प्राइवेट एक्यूमुलेशन ऑफ वेल्थ वाले कॉन्सेप्ट पे आएंगे, तो उससे भी क्या हो गया, हमारी क्लासेस की जो डिस्टिंग्विश या डिफरेंशिएशन है वो ज़्यादा मैनिफेस्ट हो गई। स्टेट इंटरवेंशन, स्टेट की वेलफेयर पॉलिसीज और सब्सिडीज देने लगे, कोऑपरेटिव।
आ गए, एग्रीकल्चर एक्सटेंशन, ये सारा हमें आगे पढ़ना है, ठीक है। Have benefited different sections of agrarian society differently. अब जो सारे ये गवर्नमेंट लेके आई थी वेलफेयर पॉलिसीज, इन्होंने हर सेक्शन को इक्वली तो हेल्प नहीं किया, मतलब इक्वली बेनिफिट नहीं हुए हर सेक्शन इससे। कोई कोई सेक्शन ज़्यादा फ़ायदा उठाने की, अ, में कामयाब रहे, इस वजह से वो हाई क्लास बन गए, एंड जो नहीं उठा पाए उसकी वजह से भी सोशल स्ट्रक्चर पे इम्पैक्ट हो गया, वो आपके लोवेस्ट रंग सेक्शन जो है, लोवेस्ट रंग या लोवेस्ट क्लास, वो बन के रह गए, ठीक है। Politicisation and democratisation, apart from economic factors, जो आपके रूरल सोशल स्ट्रक्चर है, it is also affected by the political participation of various, uh, sections, ठीक है। Arrival of Panchayati Raj and universal adult suffrage system has affected power dynamics. Panchayati Raj आ गया आपका, एंड आपका यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज आ गया, आपकी वोटिंग वाला राइट टू वोट आपको दिया गया, उससे पावर डायनामिक्स चेंज हो गया। और जब विलेज में पावर डायनामिक्स चेंज हो जाएगा, दैट मीन्स आपका जो क्लास स्ट्रक्चर बना है, एग्रेरियन क्लास स्ट्रक्चर, उस पर भी इम्पैक्ट पड़ेगा। पॉलिटिकल जिनके पास पावर है वो भी एक नई क्लास इमर्ज हो जाएँगी, ठीक है। तो इससे भी आपका सोशल स्ट्रक्चर जो है वो चेंज हो गया। एजुकेशन एंड एम्प्लॉयमेंट से चेंज होने लगा, रूरल एलिट्स आ गए आपके जो एजुकेटेड भी थे और अच्छी जगह उनको एम्प्लॉयमेंट भी मिली थी। ये सब चीज़ें पॉलिटिकल एम्पावरमेंट और एजुकेशन एम्पावरमेंट की वजह से होने लगी। प्रोसेस ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से क्या हो गया, माइग्रेशन बढ़ गई, तो उससे भी सोशल स्ट्रक्चर में चेंज आ गया। अर्बनाइजेशन से भी चेंज आ गया, ठीक है। अर्बनाइजेशन से क्या हो गया, जो रूरल एलिट्स हैं इन्होंने, अ, इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर दिया अर्बन एरियाज में, नए नए बिजनेसेस में, तो नए एवेन्यूज जो है, न्यू एवेन्यूज वो भी आ गए, न्यू बिजनेसेस आ गए। जब नए बिजनेस आएँगे तो अकॉर्डिंगली नई क्लासेस इमर्ज हो जाएँगी। कम्युनिकेशन ट्रांसपोर्टेशन से हमेशा चेंज आती है, क्योंकि जब आप ट्रांसपोर्टेशन बढ़ जाती है तो लोग उनके साथ साथ क्या ट्रैवल होते हैं, आइडियाज़, ठीक है। तो इस वजह से अपॉर्चुनिटीज़ भी बढ़ जाती हैं। फाइन, तो आपका जो, अ, ये है ट्रेडिशनल सोशल स्ट्रक्चर है, इन सब चीज़ों की वजह से भी चेंज हो जाता है। ग्लोबलाई-, ग्लोबलाइजेशन एंड लिबरलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन के साथ जो इंडियन रूरल एरियाज है उनकी इंटीग्रेशन हो गई ग्लोबल इकोनॉमी के साथ, ठीक है। तो उनका एक वाइडर नेटवर्क के साथ क्या हो गया, इंटीग्रेट हो गए वो। अब उनको पता चला कि अच्छा अगर इंडिया में ऐसे यूज ये होता है तो ऑस्ट्रेलिया में फार्म एक्टिविटी ऐसे होती है। तो कहीं ना कहीं उन चीज़ों के साथ कम्पीट करने से और मार्केट में वो चीज़ें आने से, फॉर एग्जांपल कोई आपके इनपुट्स जैसे फर्टिलाइजर्स वगैरह फॉरेन से आते हैं जो थोड़ा कॉस्टली हैं, तो जो एफोर्ड कर पाते हैं वो वो इनपुट्स यूज़ करते हैं। इस वजह से क्या होता है, उनके प्रोडक्शन हाई होती है, रिटर्न्स हाई होते हैं। तो जो गरीब स्मॉल फार्मर्स हैं वो भी कोशिश करते हैं कि हम भी हाई इनपुट्स यूज़ करें, एक्सपेंसिव फर्टिलाइजर्स वगैरह यूज़ करें, ठीक है। तो इस वजह से क्या होता है, अगर वो किया ठीक नहीं कर पाया तो उनको लोन वगैरह लेने पड़ते हैं, अगेन, अ, मनी लेंडिंग। तो इससे जहाँ एक क्लास को काफ़ी फ़ायदा मिलता है, एक क्लास को काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन भी फेस करनी पड़ती है ग्लोबलाइजेशन की वजह से।
फार्मर्स को बाकी चीज़ों का भी पता चला, जैसे कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग, जिसमें जो बायर था और फार्मर उनके बीच में कॉन्ट्रैक्ट सेट होता है कि कितना वो काम करेंगे, कितना प्रोडक्शन होगा, उस अकॉर्डिंग अग्रीमेंट्स बनते हैं, ठीक है। जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स जैसे आपके ग्रीन रेवोल्यूशन में यूज़ होने लगे, तो ये सारी प्रैक्टिसेस जो है हमारे फार्मर्स अडॉप्ट करने लगे, ठीक। These have unforeseen consequences on rural social structure. तो इन सब चीज़ों की वजह से रूरल सोशल स्ट्रक्चर पे काफ़ी ज़्यादा फर्क पड़ता है, क्योंकि एक जो डिफाइंड कहीं ना कहीं स्ट्रक्चर बना हुआ होता है वो ऑल्टर हो जाता है। जो क्लास फ़ायदा उठा पाती है, जैसे जो क्लास ग्रीन रेवोल्यूशन का फ़ायदा उठा पाई, ठीक है, तो वो काफ़ी हाई हो गई, ठीक है, और दूसरी जगह जो मार्जिनल थे या स्मॉल फार्मर्स थे उनकी कंडीशंस और ज़्यादा लो हो गई। तो एक्सप्लॉयटेशन के साथ साथ जहाँ पे, अ, फ़ायदा था, बेनिफिट, उसके साथ कहीं ना कहीं एक्सप्लॉयटेशन है वो भी बढ़ती है इन चीज़ों की वजह से। तो आपका जो एग्रेरियन सोशल स्ट्रक्चर है वो ऑल्टर हो जाता है इससे। अब वो changes have affected rural social structures in different parts of country differently. अलग अलग कंट्री में अलग अलग असर हुआ है। जैसे पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न यूपी जो है वहाँ पे क्या हो गया, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो गया रूरल अर्बन डोमिनेंट क्लास को। On the other hand region such as eastern UP, Bihar, ठीक है, वहाँ पे क्या हो गया, वहाँ पे सबसे पहले पॉलिटिकल प्रॉब्लम की वजह से आपके जो लैंड रिफॉर्म्स है वो सही से इम्प्लीमेंट नहीं हो गए। लैंड रिफॉर्म सही से इम्प्लीमेंट नहीं हो गए तो प्रॉब्लम वैसी की वैसी रही। पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन वहाँ पे सही नहीं थी, ठीक है। इनएडुकेट रीडिस्ट्रीब्यूटिव मेजर्स जैसे लैंड्स की रीडिस्ट्रीब्यूशन वो सही से नहीं हुई। इन सब चीज़ों की वजह से, uh, not too many changes in the agrarian structure, hence जो living condition of most of the people in lower social strata थी वो वैसी ही रही और ज़्यादा किसी क्लास को कोई बेनिफिट नहीं हुआ। इन कंट्रास्ट स्टेट जैसे केरला थी, उनमें डिफरेंट प्रोसेस ऑफ डेवलपमेंट हुई उस टाइम पे, जिसमें पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन अच्छी हो रही थी, रीडिस्ट्रीब्यूटिव मेजर्स भी अच्छे थे, और सबसे बड़ी बात साउथ में खासकर केरला में एक लिंकेज हुई टू द एक्सटर्नल इकॉनमी, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा माइग्रेशन हो गई टू गल्फ कंट्रीज, ठीक है। इस वजह से एक्सटर्नल इकॉनमी के साथ उनकी इंटीग्रेशन भी काफ़ी ज़्यादा ब-, अ, बढ़ गई, देखने को मिली, इसीलिए इतनी डेवलपमेंट वहाँ पे हुई। In the wake of above changes, काफ़ी, uh, many classificatory framework based on different parameters are given by various, uh, sociologists. ठीक है, अब हम देखते हैं कुछ सोशियोलॉजिस्ट ने नाम दिए हैं आपके अलग-अलग क्लासेस को, स्ट्रक्चर को। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, uh, जो आपके थिंकर्स हैं एंड उन्होंने क्या क्लासिफिकेशन दी, क्योंकि जहाँ पे आपकी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग बिल्ड हो रही है साथ में आपको कुछ ऐसे कीवर्ड्स भी लिखने हैं ना कि हाँ सोशल स्ट्रक्चर ये हुआ लेकिन, अ, उसमें चेंजेस इस वजह से आई या ऐसा था ऐसा हुआ, लेकिन साथ में आपको ये भी लिखना है किस थिंकर ने कौन सा स्ट्रक्चर दिया था। तो डैनियल थॉर्नर ने आपको बोला था तीन क्लासेस हैं आपके, मालिक, किसान एंड मजदूर, ठीक है, on the base of rights of land. Fine. मालिक हो गए जिनकी incomes are derived mainly from the property rights and soil, ठीक है, इनके पास प्रॉपर्टी राइट्स हैं, तो, अ, वो क्या करते हैं, किसान जो हैं they are the working peasants जो ओन करते हैं small plots of land and work mostly with their own labour या उनकी फैमिली। और जो मजदूर हैं उनके पास कोई लैंड नहीं होती है। तो ये, अ, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लासिफिकेशन है, मालिक, किसान, मजदूर, ये किसने दिया था आपके डैनियल थॉर्नर ने।
Daniel Thorner by the classification by Daniel Thorner जो है ये बेस्ड है लैंड होल्डिंग साइज पे और इग्नोर करते हैं other factors like income, rural service class and emergence of new occupations वगैरह। देयरफॉर जो आंद्रे बेते हैं इन्होंने इसके जो क्रिटिसिज्म था, इसका जो लूप होल था कि इन्होंने बाकी चीज़ें economy, income, rural service class या नई ऑक्यूपेशंस, उन सब चीज़ों को इग्नोर किया और सिर्फ आपको लैंड होल्डिंग साइज के बेसिस पे तीन क्लासेस दी। उसको करेक्ट किया आंद्रे बेते ने, ठीक है। तो इन्होंने अलग सब कैटेगरीज दी क्लास के accordingly, owner controller, only controller, owners but not controllers, compulsive landlord, traditional landlord, entrepreneur landlord and absentee landlord. Similarly lower classes can also be sub divided. तो इन्होंने हमें क्या किया, अलग अलग स्ट्रक्चर दिया। ये भी आप याद रख सकते हो, ये क्लास भी। जो आंद्रे बेते हैं उनने उनकी स्टडी का क्या नाम था, एग्रेरियन सोशल स्ट्रक्चर। इंडिकेटेड की जो क्लासेस हैं should be understood from a cultural point of view as well. तो क्लास के स्ट्रक्चर को कल्चरली भी हमें समझना चाहिए, ये बात भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये किसने कही थी आपके आंद्रे बेते ने, ठीक है। Agrarian class should be understood not only from the ownership criteria लेकिन लैंड यूज क्राइटेरिया से भी, जिसकी वजह से हमारे पास काफ़ी सब कैटेगरीज आ गई। बाद में लेनिन ने भी आपको दिया था लेनिन का फ्रेमवर्क, लेनिन की क्लास स्ट्रक्चर, वो आप यहाँ पे देख सकते हो। इन्होंने हमें फाइव ब्रॉड ग्रुप्स दिए थे और इन्होंने कहा था किसके पास कितनी क्वांटिटी है लैंड होल्डिंग की, उसी अकॉर्डिंग इन्होंने हमें अलग अलग ग्रुप्स दिए थे। पहला जो ग्रुप है वो बिग लैंड लॉर्ड्स का है, who still exist in some parts of the country, उनके पास काफ़ी ज़्यादा लैंड होल्डिंग्स होती हैं, ठीक है। सेकेंड जो है बिग फार्मर्स, उनके पास होता है fifteen to fifty acres of land, ठीक है। थर्ड हो गया आपका ग्रुप, उनके पास मीडियम फार्मर्स आ गए, उनके पास होता है ten to fifteen acres of land, fine. And आपका फोर्थ एंड फिफ्थ देखते हैं कहाँ पे, सोशली जो बिग फार्मर्स हैं they too mostly come from the local dominant caste groups, तो कास्ट क्लास नेक्सस यहाँ पे भी आ जाएगा, साथ साथ हाई कास्ट भी चलता है हाई क्लास के साथ। However, unlike the big farmers, they carry out most of the work on farms with their own labor and the labor of their families. जो फोर्थ ग्रुप आ गया आपका वो स्मॉल फार्मर्स हो गए जिनके पास less than five acres land hold है, ठीक है। और लास्ट क्लास कौन सी आ गई आपके, जो आपके लैंडलेस लेबरर्स हैं, ठीक है। तो इसको रिवाइज करने के लिए आप अपने नोट्स में टेबुलर फॉर्मेट में बना सकते हो। आप एक टेबल बनाओगे और कौन से वाले फार्मर्स हैं उनका नाम यहाँ पे लिखोगे एंड then कितनी लैंड होल्डिंग्स उनकी हैं, ठीक है। तो ये किसने दिया था आपका, लेनिन ने। तो आगे देखते हैं मार्क्सिस्ट स्कॉलर जैसे बर्दन, रुद्र, कैथलीन गोवन, उत्सा पटनायक, उनने भी अपनी क्लासिफिकेशन दी थी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है उत्सा पटनायक की क्लासिफिकेशन भी। उनने लेनिनिस्ट फ्रेमवर्क यूज़ किया था, उनने नाम दिए थे कुल्लक, सरेदनियक एंड बेदनियक, ये रशियन नाम है तीनों। कुल्लक होता है आपका जो रिच फार्मर्स के लिए यूज़ होता है, हाई क्लास के लिए। सरेदनियक हो गए कहीं जो मिडिल वाले होंगे, एंड बेदनियक होते हैं जो आपके सबसे ज़्यादा एक्सप्लॉइटेड पीजेंट्री होती है वो आपके बेदनायक होते हैं, ठीक है।
उन्होंने स्टडी किया था पंजाब को पोस्ट ग्रीन रेवोल्यूशन टाइम में और अकॉर्डिंगली अपनी क्लासिफिकेशन जो है वो दी थी। तो ये भी इंपॉर्टेंट नाम है। कैथलीन गो जो है उन्होंने स्टडी किया था तमिलनाडु के विलेज को, ठीक है, और उन्होंने भी अपना जो है ऐसे ही टाइप का कंक्लूजन उन्होंने भी डिराइव किया था। लिंड्सबर्ग जो है उन्होंने भी इंपॉर्टेंट काम किया था, उन्होंने एग्रेरियन और अर्बन क्लास स्ट्रक्चर जो है उसके डायनामिक्स को स्टडी किया था। उन्होंने कहा था जो लैंडेड एलीट है एंड जो अर्बन मेजर, uh, मर्चेंट क्लास है वो एक्सप्लॉइट करते हैं situation of the distress sales by the usurious lending, कि इतनी ज़्यादा वो जो लेंडिंग इतनी ज़्यादा हाई इंटरेस्ट रेट पे करते हैं उससे क्या हो जाता है, जो ऑलरेडी एक्सप्लॉइटेड क्लास है वो और ज़्यादा एक्सप्लॉइट हो जाती है। तो इसमें आपको एक चीज़ याद रखनी है, जैसे हमने अभी पढ़ा ये अर्बन, ये agrarian social structure and culture को किसने कहा था कि स्टडी करो, ये एंगल किसने कहा था, आंद्रे बिते ने। वैसे ही लिंड्सबर्ग ने क्या कहा था, इन्होंने एक urban class structure and agrarian structure का नेक्सस जो है वो एनालाइज करने की कोशिश करी थी। तो ये चीज़ भी आपको देखनी होगी, यही जो छोटी-छोटी चीज़ें अगर आप पकड़ोगे इन पैराग्राफ्स में से वही आपके आंसर को वहाँ पे एक अच्छा डायनेमिज्म देंगे। के एल शर्मा ने एक न्यू, अ, अ, पर्सपेक्टिव ऑफर किया था। इन्होंने कहा था दो ही ब्रॉड ग्रुप्स होंगे, जब दो ब्रॉड ग्रुप्स होंगे ऑब्वियसली एक आपके जो रिच होंगे और जो एक्सप्लॉइटेड पेजेंट्स हैं वो, और बाद में उनकी फर्दर सब क्लासेस हैं। मार्क्सिस्ट स्कॉलर जैसे पीसी जोशी, उन्होंने क्या कहा था, तीन टाइप्स ऑफ चेंजेस जो है अग्रेरियन क्लास स्ट्रक्चर में आती हैं। पहला हो गया डिक्लाइन होता है फ्यूडलिज्म का और ट्रेडिशनल टेनेंसी रिलेशंस का। सेकंड में डिक्लाइन होता है फ्यूडल लैंडलॉर्ड्स का। थर्ड में क्या हो जाता है, proletarianisation of peasant class. That mean जो पीजेंट क्लास है, जो लैंड लेस क्लासेस हैं आपकी, वो आपकी इंक्रीज होती जाती है, ठीक है। <clears throat> तो ये था इनका थोड़ा मार्क्सिस्ट पर्सपेक्टिव। तो काफी नाम यहाँ पे हमने पढ़ लिए, इंपॉर्टेंट है जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। डेनियल थॉर्नर हमने देखा, लेनिन का फ्रेमवर्क हमने देखा, हमने फिर उत्साह पटनायक देखा, ठीक है, एंड हमने इसमें, अ, मार्क्सिस्ट पर्सपेक्टिव भी देखा। अब आगे हम देखेंगे थोड़ा फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव। उन्होंने क्या कहा था, अग्रेरियन स्ट्रक्चर में क्या होता है, विमेन जो होती है होम मेकर बन जाती है एंड मेन जो होते हैं ब्रेड विनर बनते हैं। इससे विमेन की जो economic freedom of the women है वो खत्म हो जाती है। बट देयर आर स्कॉलर जो अप्रिशिएट करते हैं कि इस complex society like Indian society में अग्रेरियन स्ट्रक्चर को आप एक मैक्रो क्लासिफिकेशन नहीं दे सकते, मतलब एक जनरल क्लासिफिकेशन के अंडर इसको प्रेजेंट नहीं कर सकते। इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा जो है कॉम्प्लेक्सिटीज देखने को मिलेंगी। इसीलिए जब हम हर रीजन में जाते हैं तो हमें क्या मिलता है, हमें एक डिफरेंट क्लास स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। साउथ में आपको अलग मिलेगा, नॉर्थ में आपको अलग मिलेगा, ईस्ट में अलग मिलेगा। अकॉर्डिंगली यहाँ पे डिफरेंट स्टेट्स में डिफरेंट नाम यूज़ किए जाते हैं, वो आप नाम यहाँ, वो नेम्स आप यहाँ से देख सकते हो। अकॉर्डिंग टू टी के ओमन, इन्होंने क्या कहा था, most of the classification of the agrarian class structure जो है वो डिफेक्टिव है एंड ये डिस्क्राइब करता है सिर्फ एक लोकल रियलिटीज, क्योंकि कॉम्प्लेक्सिटीज इतनी हाई है, एक जनरल फ्रेमवर्क जो है वो आप नहीं दे सकते हो। जो कांस्टेंट चेंज है क्लास स्ट्रक्चर में also makes the classification unworkable, क्योंकि चेंज होता रहता है। केरला में जैसे आपके जो ट्रेडिशनल लैंडलॉर्ड्स जिसको जेनमी कहते थे, उनको रिप्लेस किया है कैपिटलिस्ट फार्मर्स ने। सिमिलरली।
जो टेनेंट्स हैं, कनकरन एंड शेयर क्रॉपर्स विठाकरन, they have been replaced by owner cultivators. तो ये जो, अ, सिस्टम है, ये स्ट्रक्चर सेटअप जो है, ये चेंज होता रहता है, ये स्टैटिक नहीं है। इस वजह से भी कि कोई आप एक जनरल फ्रेमवर्क जो है क्लास का वो नहीं दे सकते हो। पी साईनाथ ने कहा था जो ग्रोइंग डिवाइड है बिटवीन एग्रेरियन क्लास जो है, it is a sign that independent India's government has not rectified colonial blunders by not paying due, due attention to land forms, land reforms. ठीक है, तो जो अभी भी एग्रेरियन क्लास स्ट्रक्चर जो है, एग्रेरियन क्लासेस है, उसमें अभी भी आपको, अ, ब्रेक और शिज्म देखने को मिलेंगे और ग्रोइंग डिवाइड, अभी भी वो क्लास जो है एक्सप्लॉइटेटिव स्ट्रक्चर बना हुआ है। इसका ये मतलब है पोस्ट इंडिपेंडेंस भी कोई खास काम इसके लिए नहीं हुआ है। जैन ब्रिमन ने कहा changes in the social structure of agrarian economy जो है उन्होंने इम्पैक्ट किया है एग्रीकल्चर वर्कर को। चेंजिंग सोशल स्ट्रक्चर से क्या हुआ है, ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ भी मिली हैं वर्कर्स को क्योंकि वो सिटीज़ में जाके माइग्रेट करके काम कर सकते हैं, लेकिन उनके लाइफ में ज़्यादा कोई चेंज नहीं आया है, उनकी हार्डशिप्स में ज़्यादा चेंज नहीं आया है, क्योंकि वहाँ पे भी जब वो वर्कर्स काम करने जाते हैं तो वहाँ पे भी उनके वेजेस ज़्यादा नहीं मिलते हैं, बुरी कंडीशंस में उनको वहाँ रहना पड़ता है, तो वहाँ पे भी उनके जो एक्सप्लॉयटेशन है वो कहीं कम नहीं हुई है। 2014 में सर्वे हुआ था by the centre for the study of developing societies and Lokniti for Bharat Krishna Samaj, जिसने कहा 76% ऑफ फार्मर्स जो है उनने एक्सप्रेस की थी अपनी विलिंगनेस कि हम छोड़ देंगे फार्मिंग अगर हमें कोई ऑल्टरनेट लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटी मिले। लैंड रिफॉर्म से भी कोई खास ड्रामेटिक रिजल्ट नहीं देखने को मिला। Equality in land ownership remains a distant reality. Land ownership में भी कोई इक्वालिटी नहीं आई थी लैंड रिफॉर्म्स लाने के बावजूद भी। इनफैक्ट जो number of marginal land holdings हैं, that means less than 1 hectare या 2.5 एकड़, वो इंक्रीज हो गई हैं काफ़ी ज़्यादा। दैट मीन्स जो मार्जिनल कम, जो कम लैंड होल्डिंग्स है वो इंक्रीज हो गई हैं और उसमें भी कोई ज़्यादा हमें खास इंप्रूवमेंट देखने को नहीं मिली है। क्लियरली जो एग्रेरियन सोशल स्ट्रक्चर है वो चेंज हो गया है, लेकिन ट्रांसफॉर्म तो नहीं हुआ है, अभी भी वो डिवाइड हमें देखने को इसमें मिलता है। ठीक है, तो नेक्स्ट में हम डिस्कस करेंगे urban class structure in India and industrial class, middle class. तो नेक्स्ट वीडियो में हम वाइंड अप करेंगे ये चैप्टर, कोशिश करेंगे कि खत्म हो जाए। Till the time I upload next video, bye bye, take care, have a great day.